Hello and good morning all of you. Daily news के परिवार में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आपको पता होगा कि हर सुबह हम आपके लिए 10 महत्वपूर्ण Current Affair लेकर आते हैं और आज भी आपका Current Affair आ गया। आज डेट है 17 अगस्त 2020 और आज का प्रथम प्रश्न है, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर किस राज्य सरकार ने अपने युवाओं के लिए एक चुनौती उद्यमिता कार्यक्रम को शुरू किया गया है? कब शुरू किया गया? तो चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस यानी 15 अगस्त 2020 को इसे शुरू किया गया है। और उसको राज्य का नाम बताना। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए, सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी यानी अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश ने अपने युवा के लिए, यहाँ की जो सीएम है पेमा खांडू, उसने स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर उद्यमिता यानी इंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम को शुरू किया हुआ अपने युवा के लिए, अपने यूथ के लिए। उसने इस प्रोग्राम में बतलाया कि जो यूथ जॉब लेने यानी जॉब लेने के चक्कर में है, उन्हें वो बोला कि इस अभियान के द्वारा वे जॉब लेने वालों को जॉब क्रिएटर बनाने के लिए समर्थन और प्रोत्साहन राशि देना चाहते हैं। यानी जो जॉब लेने की चाहत में उनमें ऐसा किया जाए कि वह जॉब ना, वो जॉब क्रिएटर बन जाए, यानी वो दूसरे को जॉब दे और उनका जो कौशल है, उनका जो इनोवेशन होगा, इसका राज्य अपनी समस्याओं के समाधान के लिए इसका यूज करे। यानी काफ़ी अच्छा है कि अपने युवाओं का जो कौशल का विकास होगा, जो इनोवेशन होगा, उसका यूज करेगी राज्य सरकार। अब ये अरुणाचल प्रदेश में हुई तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर है। अरुणाचल प्रदेश के सीएम पेमा खांडू और गवर्नर बीडी मिश्रा हैं। आपको पता होगा कि 21 जनवरी 1972 को अरुणाचल प्रदेश को यूटी का दर्जा मिला हुआ था, यानी ये एक यूटी बना हुआ था। और 20 फरवरी उन्नीस सौ सतासी यानी 1987 में इसे राज्य का दर्जा मिला। चलिए आगे चलते हैं आज के दूसरे क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा दूसरा क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। शौर्य केजी से अवार्ड किस बैंक के द्वारा सैन्य अधिकारियों और पेशेवर के लिए यह शुरू किया गया? एक कृषि ऋण है। यह एक कृषि ऋण है जो सैन्य अधिकारी यानी यह आर्म फोर्स को मिलेगा, पैरामिलिट्री के लिए मिलेगा। किस बैंक, कौन सा बैंक इसे देगा? यह एक पर कृषि ऋण है और इसे देगा H D F C bank, यानी ऑप्शन ए इसका सही जवाब होगा। H D F C bank पहली बार ऐसा हो रहा है कि कोई बैंक कि जो हमारे आर्म फोर्स है उनके लिए कृषि ऋण दे रहा है। इस कृषि ऋण का प्रयोग करके वो कृषि सामग्री यानी कृषि का कोई इक्विपमेंट खरीद सकते हैं, खाद के लिए पैसा ले सकते हैं, या जो भी वो कृषि में जो जो सामान लगता है उस सब के लिए इसका यूज कर सकते हैं। इसका लाभ लगभग 45 लाख यानी 45 लाख आर्म फोर्स इसका लाभ ले पाएंगे। और इसे एच डी एफ सी के एम डी आदित्य पुरी ने मुंबई से इसे डिजिटली लॉन्च किया। उन्होंने कहा कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर जो हमारे देश के रक्षक हैं यानी हमारे देश के जो सैनिक हैं उनके लिए यह एक स्वतंत्रता का गिफ्ट है, इंडिपेंडेंस डे का एक गिफ्ट है। अब पी एन बी की बात, sorry H D F C bank आई तो अब एच डी एफ सी के देखते हैं। H D F C bank है, इसकी स्थापना उन्नीस सौ में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो मुख्यालय है यह मुंबई, मुंबई यानी महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में इसका मुख्यालय है। और इसके प्रेजेंट टाइप के जो सीईओ हैं यह शशिधरन जगदीशन है, जो हाल ही में कुछ दिन पहले नियुक्त हुए हैं। और इसके बारे में इसका एच डी एफ सी, अब एच डी एफ सी का फुल फॉर्म भी किसी किसी एग्जाम में आता है, तो एच डी एफ सी का फुल फॉर्म देख लेंगे। इसका फुल फॉर्म होता है housing development finance corporation limited, ये इसका फुल फॉर्म होता है। आगे चलेंगे आज के हम अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा तीसरा क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आरबीआई ने अपनी कोर इन्वेस्टमेंट कंपनी यानी सीआईसी के लिए कितने लेयर अनिवार्य की है? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। आरबीआई अपने सीआईसी यानी कोर इन्वेस्टमेंट जो कंपनी है उनके लिए दो लेयर को अनिवार्य कर दिया। यह दो लेयर जो होगा इसे कॉम्प्लेक्स फिनेंशियल मतलब जो कॉम्प्लेक्स फिनेंशियल ग्रुप की संरचना होगा उसको साफ करेगा, यानी इसको सिंपल करने के लिए इसे किया गया है। मौजूदा जो फॉर्म है उसमें जो सरलीकृत जो संरचना मतलब इसको सिंपल जो करने का इसको अनुपालन यह मार्च 2023 के अंत तक इसे किया जाएगा। अब यह आरबीआई कर रही है। तो आरबीआई, आरबीआई का मतलब होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। यह भारत की केंद्रीय बैंक है जो भारत के लिए मौद्रिक नीति तैयार करती है। ये सभी सरकारी और प्राइवेट जितने भी बैंक है सबको रेगुलेट करती है। अब आरबीआई की स्थापना हुई थी 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना हुई थी और इसकी स्थापना के लिए एक एक्ट आया था जिसका नाम था आरबीआई एक्ट 1934। दोस्तों ये सब क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि आरबीआई किस एक्ट के द्वारा आया, तो आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा इसका स्थापना हुआ। कब स्थापना हुआ था? 1 अप्रैल 1935 का। और इसका नेशनलाइजेशन, तो इसका नेशनलाइजेशन हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, यानी भारत की आज़ादी के बाद इसका नेशनलाइजेशन हुआ था। इसका प्रेजेंट टाइप पर मुख्यालय, तो इसका प्रेजेंट टाइप पर मुख्यालय है मुंबई। लेकिन जब यह बना था 1935 में, उस समय इसका मुख्यालय कोलकाता था, लेकिन दो साल बाद 1937 में इसका मुख्यालय कोलकाता से मुंबई चला गया। अभी इसके प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर हैं, उनका नाम है शक्तिकांत दास, जो 25वें नंबर के गवर्नर हैं। चलिए आगे चलते हैं आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा चौथा क्वेश्चन, चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस मनाने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रतिष्ठित स्थान पर पहली बार तिरंगा फहराया गया? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी गर्व की बात है कि पहली बार तिरंगा फहराया गया। ये कहीं आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी टाइम स्क्वायर पर यह पहली बार झंडा फहराया गया। यानी टाइम स्क्वायर कहाँ है? तो यह अमेरिका के न्यूयॉर्क सिटी में टाइम स्क्वायर, यह स्टॉक एक्सचेंज कंपनी है। आपको कुछ दिन पहले एक वीडियो मिला होगा हम लोग का जिसमें पता होगा कि टाइम स्क्वायर पर पहली बार मोहन बागान जो दिवस हुआ था उस पर मोहन बागान का जो तिरंग मोहन बगान का जो फ्लैग था या मोहन बगान का जो कलर है उसे भी प्रदर्शित किया गया था। अब ये पहली बार ऐसा हो रहा है जो न्यूयॉर्क के टाइम स्क्वायर पर इंडिया का ट्राई कलर यानी भारत का तिरंगा वहाँ पर दिखाया गया। इतिहास में यह पहली बार हुआ है। इसे F I A F I A का मतलब the federation of Indian association ने ऐसा किया। अब ये टाइम के स्क्वायर कहाँ है? तो यह वाशिंगटन, ये न्यूयॉर्क में है, यानी यूएसए में है। अब यूएसए की राजधानी वाशिंगटन डीसी है, यूएसए की मुद्रा यूएस डॉलर है और यहाँ के जो राष्ट्रपति हैं वो डोनाल्ड ट्रंप है। चलिए आगे चलते आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों जब भी किसी देश का नाम है आप उसकी राजधानी, मुद्रा, पीएम, राष्ट्रपति, इसका नाम को एक बार रिकॉल कर लेंगे। इससे आपको सुविधा होगा कि एग्जाम में अगर ऐसा क्वेश्चन दिखने को मिलता है तो आप आसानी से उसे कर लेंगे। रिवीजन आप बनाए रखेंगे, जितना रिवीजन करेंगे आप में उतनी पारंगतता आएगी, यानी आप उतने परफेक्ट होते चलेंगे। रिवीजन ही आपको परफेक्ट बनाएगा जब तक आप एग्जाम को नहीं ले पाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन करते हैं। डिजिटल BANKING के लिए अपने ग्राहकों को प्रोत्साहित करने के लिए किस बैंक के द्वारा डिजिटल अपनाएँ अभियान शुरू किया गया है? इसका नाम समझेंगे, अभियान का नाम क्या है? डिजिटल अपनाएँ। इसे किस बैंक ने शुरू किया हुआ? चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी पंजाब नेशनल बैंक, जिसे हम लोग पीएनबी बोलते हैं। तो पीएनबी बैंक ने अपने जो ग्राहक है उनको प्रोत्साहित करने के लिए कि वो डिजिटल सेवा को यानी डिजिटल ट्रांजैक्शन को करने के लिए, इसके लिए उन्होंने डिजिटल अपनाए को शुरू किया हुआ है। यह काफ़ी अच्छा कदम है कि डिजिटल के साथ जोड़ा जाता है। आपको पता होगा कि जैसा अभी कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन चल रहा है तो हर चीज़ डिजिटली ही हो रहा है, यानी हम लोग सोशल डिस्टेंस को फॉलो करके ही, डिस्टेंस रख के ही काम कर रहे हैं। तो ये डिजिटल अपनाए कार्यक्रम किया गया है। अब इसमें देखते हैं क्या होता है। तो इसमें अगर कोई ग्राहक डिजिटल अपनाए कार्यक्रम अभियान के तहत ये अपने रुपे कार्ड से पहला ट्रांजैक्शन अगर करता है, डिजिटल अपनाए कार्यक्रम में रुपे कार्ड से अगर कोई पहला ट्रांजैक्शन करेगा तो पीएनबी बैंक उस ग्राहक की तरफ से प्रधानमंत्री पीएम केयर्स जो फंड है, पीएम केयर फंड में उस ग्राहक की तरफ से पाँच रुपया डिपॉजिट कर देगा। यानी ये काफ़ी एक अच्छा कदम है कि अगर आप रुपे कार्ड से पहला ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपके थ्रू, आपके नाम से पाँच रुपया पीएम केयर फंड में चला जाएगा, जिसका यूज देश के लिए होगा। चलिए, यह जो अभियान है, यह अभियान 15 अगस्त यानी स्वतंत्रता दिवस से लेकर यह 31 मार्च यानी 31/3/2021 तक यह चलेगा। अब पीएनबी की आई तो पीएनबी की स्थापना आपको पता होगा कि अठारह सौ चौरानवे में आज़ादी के पहले इसकी स्थापना हुई थी। इसकी स्थापना दयाल सिंह मजीठिया और लाला लाजपत राय, इससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है कि लाला लाजपत राय इसकी स्थापना किए हुए थे। इसका प्रेजेंट अभी जो हेडक्वार्टर है यह नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। इसके एमडी और सीईओ जो है एस एस मल्लिकार्जुन राव हैं।
और इसमें ओबीसी यानी ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और UBI United Bank of India को इसमें मर्ज कर दिया गया। दोस्तों ये बैंक से रिलेटेड वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में होगा, उसे आप देख लेंगे। यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। उसमें सभी इंडिया के जितने भी बैंक है, सभी बैंकों के उसमें हिस्ट्री के बारे में कि उसकी स्थापना कब हुई, उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई, उससे उसका हेडक्वार्टर कहाँ है, उसके प्रेजेंट टाइम के एमडी और सीईओ कौन है, हर उससे रिलेटेड किस बैंक में किस बैंक को मर्ज किया गया है, तो पूरी जानकारी मिलेगी आपको उस वीडियो से। वो वीडियो आप देखेंगे, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। BANKING का इतिहास, आरबीआई के इतिहास आपको क्लियर हो जाएगा काफ़ी अच्छा, यानी 10 से 12 मिनट के वीडियो में आपको बैंकों से रिलेटेड पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप किसी भी एग्जाम को उसमें जो बैंक से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा उसे आप आसानी से कर सकते हैं। इवन आप पीसीएस लेवल के एग्जाम में भी उससे कर सकते हैं, यानी वो वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा छठा क्वेश्चन, भारत और किस देश ने हाल ही में अंतरिक्ष सहयोग पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया? भारत किस देश के साथ ऐसा किया हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, भारत ने नाइजीरिया के साथ एक अंतरिक्ष पर जो समझौता हुआ उस पर साइन किया हुआ। यह समझौता 14 अगस्त यानी आज़ादी दिवस के एक दिन पहले यह समझौता हुआ। इस समझौता स्टेट एक्सटर्नल अफेयर वी मुरलीधरन के सामने यानी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ। उन्होंने कहा भारत जो है, भारत और नाइजीरिया काफ़ी अच्छे दोस्त है, क्लोज फ्रेंड है, और अफ्रीका में नाइजीरिया से ही सबसे ज़्यादा हमारा व्यापारिक संबंध है, यानी सबसे ज़्यादा ट्रेड होता है तो अफ्रीका में अगर किसी से ट्रेड होता है वो नाइजीरिया से ही होता है। और ये जो अब समझौता शुरू किया जा रहा है, ये समझौता से दोनों देश की रिलेशन काफ़ी अच्छी साबित हो गई। अब ये नाइजीरिया में हुआ तो नाइजीरिया की राजधानी जो है यह है अबूजा, उसकी राजधानी है, उसके राष्ट्रपति हैं मोहम्मदू बुहारू और यहाँ की मुद्रा है नायरा। तो ये नाइजीरिया से कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट था जिसे आप याद कर लेंगे, रिवीजन कर लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। आज का हमारा सातवां क्वेश्चन, गो एयर के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी सीईओ, गो एयर के नए सीईओ किसे नियुक्त किया गया? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, जी हाँ, कौशिक खोना को गो एयर का नया सीईओ नियुक्त किया गया। यह विनय दुबे यानी अब तक सीईओ विनय दुबे थे तो विनय दुबे के जगह पर अब कौशिक खोना हो गए, ये नए सीईओ हो गए गो एयर के। ये गो एयर जो है यह वाडिया ग्रुप की एक कंपनी है जिसकी स्थापना 2005 में हुआ था। इसकी स्थापना जे वाडिया ने किया हुआ था। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर मुंबई में है। चलिए आगे चलते आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का आठवां क्वेश्चन, 15 अगस्त 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने घोषणा की केंद्र सरकार प्रोजेक्ट टाइगर की सफलता को दोहराने के लिए प्रोजेक्ट दो और प्रोजेक्ट को लॉन्च किया हुआ, उस प्रोजेक्ट का आपको नाम बताना है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। 15 अगस्त को इसे घोषणा किया गया प्रधानमंत्री के द्वारा। किसके बाद? तो टाइगर की जो सफलता थी उसके बाद दो और प्रोजेक्ट चलाने की घोषणा किया, वो प्रोजेक्ट को आपका नाम बताना है। आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए, यानी प्रोजेक्ट लायन और प्रोजेक्ट डॉल्फिन। पीएम मोदी ने प्रोजेक्ट टाइगर की अपार सफलता, आपको पता होगा कि प्रोजेक्ट टाइगर जो था इंडिया में काफ़ी सफल हुआ। ये लगभग 10 साल में भारत में टाइगरों की संख्या डबल हुई और विश्व में जितने भी टाइगर है, विश्व के टाइगर का लगभग 70 से 80 परसेंट टाइगर अपने इंडिया में ही है। यानी टाइगर प्रोजेक्ट काफ़ी अच्छा हुआ, एलिफेंट प्रोजेक्ट भी काफ़ी अच्छा हुआ, सक्सेस हुआ। तो इन दोनों के सफलता के बाद अब लायन और डॉल्फिन प्रोजेक्ट का सफलता के लिए इसे चलाया गया है। चलिए आगे चलते हैं। कोई प्रोजेक्ट जब चलाया जाता है यानी उसके संरक्षण में उसके जो विलुप्त हो रही है उसके प्रति काम किया जाता है कि वो संरक्षित रहे, उसकी संख्या बढ़े, उस पर ध्यान जाए, इसलिए कोई प्रोजेक्ट को शुरू किया जाता है। चलिए आज नौवां क्वेश्चन को देखते हैं। चेतन चौहान हाल ही में कोविड नाइन्टीन के कारण इनका निधन हुआ, यह किस खेल के खिलाड़ी थे चेतन चौहान? आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं और सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, ये एक क्रिकेटर थे चेतन चौहान। आपको पता होगा कि सुनील गावस्कर, सुनील गावस्कर के साथ यह ओपनर ओपनिंग करते थे, यानी ये ओपनिंग बैट्समैन थे। यह भारत की तरफ से 40 टेस्ट मैच खेल चुके हुए हैं। तो ये काफ़ी बड़े काफ़ी बड़े खिलाड़ी थे इंडिया के, यह पूर्व क्रिकेटर भी थे और इसके साथ साथ यह यूपी कैबिनेट के एक मंत्री भी थे जिनका निधन कोविड नाइन्टीन से हो गया। दोस्तों यह यूपी के दूसरे ऐसे मंत्री है, कैबिनेट मंत्री, जिनका निधन कोविड नाइन्टीन के कारण हुआ। आपको पहले पता होगा, हमारे वीडियो देखे होंगे तो कमला रानी वरुण वह पहली और पहली कैबिनेट मंत्री थी यूपी के जिनका निधन कोरोन, कोरोना वायरस से हुआ और ये दूसरे मंत्री हो गए जिनका निधन कोरोना वायरस से हुआ, यानी यूपी के दो मंत्रियों का निधन हो गया कोरोना वायरस से। दोस्तों अभी कोरोना का जो कहर चल रहा है काफ़ी खतरनाक चल रहा है, यानी अपने एक्सट्रीम लेवल पर ये चल रहा है। तो आप सभी से अपील है कि आप इससे बचकर रहेंगे, जितना हो सके सोशल डिस्टेंसिंग को फॉलो कीजिए। अगर काम ना हो तो घर से बाहर ना निकलेंगे, मास्क और सैनिटाइज़र का हमेशा ही यूज करेंगे। खाने से पहले या जो भी काम करने से पहले आँख का नाक इसको टच करने से पहले हाथ को एक बार अच्छे से साबुन से या सैनिटाइज़र से या हैंड वाश से उसको धोकर ही करेंगे, क्योंकि अभी कोरोना का कहर काफ़ी बढ़ गया है। आप देख पा रहे होंगे कि कितने बड़े-बड़े सेलिब्रिटी जो सब फॉलो कर उसके बावजूद भी उन्हें हो जा रहा है। यानी ये यूपी के एक कैबिनेट मंत्री सोच सकते हैं कि इन्होंने कितना ख्याल रखा होगा, उसके बावजूद इनका कोविड नाइन्टीन से देहांत हो गया। आपको पता होगा कि एमपी के जो सीएम थे शिवराज सिंह चौहान, उन्हें भी कोविड, कोविड नाइन्टीन हुआ और आपको ये गृह मंत्री जो अमित शाह, इन्हें भी कोविड नाइन्टीन हुआ। तो सोचिए कितने बड़े-बड़े लोग, ये लोग काफ़ी फॉलो किए, हर चीज़ करने के बावजूद भी कोरोना इन्हें जब पकड़ लिया, इनके पास आ गया, तो ये किसी के पास आ सकती है। तो दोस्तों ये आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप इस सबको फॉलो करेंगे और इसे डरने की बात नहीं है, लेकिन इसको क्या करेंगे, सही से लेंगे और इसका फॉलो करेंगे, बच के रहेंगे इससे। ये काफ़ी खतरनाक लेवल पर चल रहा है। कुछ दिन के बाद जब वैक्सीन आ जा रहा है, अभी इसका वैक्सीन का आपको पता होगा रसिया ने इसका वैक्सीन बना दिया, जब वैक्सीन मार्केट में आ जाएगा तो सब ठीक हो जाएगा, तब तक के लिए बच कर रहना है। चलिए ये इनके बारे में तो हो गया। आगे चलते आज के हम अगले क्वेश्चन की तरफ। आज का हमारा दसवां क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। छः प्रमुख बिल्डिंग ब्लॉक वाले राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को निम्नलिखित में से किसके द्वारा लॉन्च किया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिक्स प्रमुख बिल्डिंग ब्लॉक वाले राष्ट्रीय डिजिटल स्वास्थ्य मिशन को लॉन्च किया। अब इसके बारे में थोड़ा हम लोग देख लेते हैं कि यह क्या। तो अभी फ़िलहाल ये जो मिशन है इसको सिक्स यूटी में यानी छः केंद्र शासित प्रदेश में इसे पायलट मोड में अभी इसे लॉन्च किया गया है। पायलट मोड मतलब इसे करके देखा जा रहा है कि कितना सक्सेस होने वाला है या कितना नहीं होने वाला है। पीएम मोदी ने कहा कि प्रत्येक भारतीय यानी इन प्रत्येक इंडियन के लिए एक हेल्थ आईडी बनेगा, यानी ये काफ़ी अच्छा स्कीम है हेल्थ आईडी। अब आप पूछेंगे कि इस हेल्थ आईडी में क्या रहेगा, तो इस हेल्थ आईडी में जिसका हेल्थ आईडी है उसका मेडिकल रिकॉर्ड रहेगा, यानी उसका क्या बीमारी है, उसके शरीर का क्या है। अगर मेडिकल रिकॉर्ड आईडी कार्ड में आपके पास रहता है तो इनकेस कभी किसी को कुछ होता है तो उस मेडिकल रिकॉर्ड के आधार पर उसका ट्रीटमेंट आसानी से किया जा सकता है, काफ़ी सहयोग मिलेगा। यानी ये काफ़ी अच्छा कदम है, इससे मेडिकल जो हमारा डिपार्टमेंट है उसको काफ़ी अच्छा आयाम मिलेगा, एक नए आयाम पर जाएगा और ये एक अच्छा कदम होगा कि इनकेस अगर मानिए देखते हुए किसी का एक्सीडेंट हो गया, उसको ब्लड की ज़रूरत चाहिए तो उस समय पर उसके ब्लड को टेस्ट किया जाता है, जो भी समय लगे पाँच मिनट दस मिनट आधा घंटा जितना भी समय, इस समय को तो अगर हमारे पास कोई हेल्थ आईडी रहता तो उससे हम बचा सकते थे। या किसको क्या बीमारी है, किसी को ब्लड प्रेशर है, किसी को शुगर है या और भी जो भी बीमारी, वो उसके हेल्थ कार्ड में रहेगा तो इनकेस उसको कभी भी कुछ होता है तो हेल्थ कार्ड से उसके बारे में समझा जा सकता है कि इस आदमी में क्या प्रॉब्लम है या कैसा नहीं है। तो ये एक काफ़ी अच्छा स्कीम है। अगर ये बन जाता है हेल्थ कार्ड तो ये सबके लिए सुविधा होगा, खास करके जो लोग थोड़े बीमार रहते हैं उनको अगर किसी बीमारी का दौरा है तो हो तो उसके हेल्थ कार्ड से उसका आसानी से ट्रीटमेंट किया जा सकता है। फिलहाल ये अभी सिक्स यूटी में चालू किया गया, तो वो छः यूटी कौन है, तो पहला है चंडीगढ़, दूसरा है लद्दाख, तीसरा है दादर नागर हवेली और दमन दीव, दोनों मिल गया है तो दोनों एक में हो रहा है। ये पांडिचेरी, अंडमान और निकोबार द्वीप और लक्षद्वीप में इसे चालू किया गया। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर ख़त्म होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो का लाइक ज़रूर करेंगे। अगर आपका कोई सुझाव होगा तो आप हमें अपना सुझाव कमेंट बॉक्स में देंगे। आपका अगर आपको वीडियो का PDF चाहिए तो PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ जाइए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ। चैनल को सब्सक्राइब ना किए होंगे तो चैनल को निश्चित ही सब्सक्राइब कर लेंगे। यह चैनल आपको काफ़ी मदद करेगा। ये सभी सिलेक्टेड कैंडिडेट के द्वारा चलाया जाता है। अगर आपको एग्जाम से रिलेटेड कोई सुझाव चाहिए या कोई क्वेश्चन आपके मन में आता है, कोई प्रश्न आता है, तो आप हमें फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर या कमेंट बॉक्स में अपना मैसेज कर सकते हैं, आपको उसका सटीक सटीक जवाब दिया जाएगा। दोस्तों इस वीक का वीकली वीडियो भी बन गया है, वीकली वीडियो भी आ गया, तो आप उसे भी देख लेंगे। पूरा वीकली वीडियो आपको मिल जाएगा कि एक वीक में जितने भी घटनाएं हुई थी सब आपको पूरे डिटेल के साथ दिया गया है। चलिए दोस्तों, आज का वीडियो देखने के लिए, अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।